हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आज मैं एक्सप्लेन करने वाली हूँ हाल ही में रिलीज हुई कार्तिक आर्यन के Freddy इस मूवी को, जो देखने में आपको काफ़ी मज़ा आने वाला है, क्योंकि इसमें काफ़ी ट्विस्ट एंड टर्न्स है। तो ज़्यादा देरी न करते हुए सीधे बढ़ते हैं मूवी की तरफ। इस मूवी में कार्तिक आर्यन ने Freddy नाम के एक डेंटिस्ट का रोल प्ले किया है, जो अपनी ज़िंदगी में बहुत ही अकेला होता है और समय के साथ उसकी उम्र भी बढ़ती जा रही थी, पर अभी तक उसकी शादी नहीं हुई थी। पाँच साल पहले ही उसने मैट्रिमोनी साइट पे उसका रजिस्ट्रेशन किया था, पर वहाँ से भी उसे कोई लड़की नहीं मिली थी। एक बार एक लड़की उसे मिलने के लिए एक कैफे में बुलाती है। Freddy उससे मिलने जाता है, पर उसे मिलने के बाद Freddy उसकी बॉडी को ही देख रहा होता है। ये उस लड़की को काफ़ी अजीब लगता है और वो वहाँ से निकल जाती है। घर आकर Freddy उसके टॉयज को पेंट कर रहा होता है और हमें Freddy के पास एक कछुआ दिखाई देता है, जिसे Freddy अपना दोस्त मानता था और उसे अपने दिल की सारी बातें बताता था। तभी उसकी आंटी उसे कॉल करके उस लड़की के बारे में पूछती है। तब वो बताता है कि पता नहीं, पर वो अचानक से चली गई। तभी उसे अपनी खिड़की से एक कपल दिखाई देता है जो लेट नाइट पार्टी करके आए थे और वो एक दूसरे को किस करते हैं। तब Freddy को लगता है कि उसको उसके पार्टनर कब मिलेगी। अगले सीन में हम देखते हैं कि Freddy उसके क्लिनिक में एक बच्चे का इलाज कर रहा होता है और उसे घर जाकर एक लड़की का कॉल आता है जो उसे बोलती है कि उसने उसकी प्रोफाइल देखी है और वो उसे बहुत पसंद आया है और वो उसे मिलना चाहती है। तब Freddy उसे ब्लू कैफे में मिलने के लिए बुलाता है। बहुत देर वेट करने के बाद भी वो लड़की उससे मिलने के लिए नहीं आती और जब वो वहाँ से निकलने लगता है तब वहाँ बैठे कुछ कपल्स उसे चिढ़ाने लगते हैं। वो कपल्स उसके सोसाइटी के ही होते हैं। Freddy समझ जाता है कि इन्हीं लोगों ने उसके साथ मजाक किया है, फिर भी Freddy उन्हें कुछ नहीं कहता और वहाँ से चला जाता है। उसी दिन Freddy अपनी एक आंटी के साथ एक शादी में जाता है। तब आंटी उसे कहती है कि तुम्हारी उम्र हो रही है, तुम्हें शादी कर लेनी चाहिए। तब Freddy उसे कहता है कि मुझे कोई लड़की मिल ही नहीं रही। तब आंटी उसे कहती है कि वो ब्लू ड्रेस वाली लड़की तुम्हें कब से देख रही है, जाओ उससे बात करो। उसके बाद Freddy उस लड़की के पास जाता है और उसे कहता है कि तुम मुझे देख रही थी, ऐसा मेरा आंटी बोल रही थी। तब वो लड़की बोलती है कि नहीं, मैं तुम्हें नहीं देख रही थी। तब वहाँ उस लड़की का हस्बैंड आता है और वो Freddy को बोलता है कि तुम मेरी वाइफ के साथ फ्लर्ट कर रहे हो क्या? Freddy बोलता है ऐसा कुछ नहीं है और वो अपने Freddy को थप्पड़ मारता है और अपनी बीवी को वहाँ से ज़बरदस्ती लेकर जाता है। तब Freddy अपनी आंटी के पास आता है और उन्हें बोलता है कि आपको पता था ना वो शादीशुदा लड़की है, तो क्यों मुझसे उसे बात करने के लिए भेजा? तो उसकी आंटी बोलती है कि मैं तुमसे प्रैक्टिस करवा रही थी। अगले सीन में हम देखते हैं कि Freddy सो रहा होता है तो वही ब्लू ड्रेस वाली लड़की उसे याद आने लगती है, मानो कि उसे उससे प्यार हो गया है। अगली सुबह जब Freddy उसके क्लिनिक में होता है तब वही लड़की उसके क्लिनिक में आती है और Freddy से बोलती है कि मेरा एक दांत सड़ गया है और वो निकालने के लिए मुझे मेरी फ्रेंड ने आपका नाम सजेस्ट किया। तब Freddy उसे चेक करता है और उसे बोलता है कि वो अब भी जाके एक्सरे करवा ले और कल मैं तुम्हारा दांत निकलवा दूंगा। तब Freddy उसको देखता ही रहता है और उसके संग एक फैमिली के भी सपने देखने लगता है, क्योंकि वो उससे बहुत प्यार करने लगा था। जाते वक्त Freddy उससे उसका नाम पूछता है, तब वो उसका नाम कायनाज बताती है और चली जाती है। अगली सुबह कायनाज अपना दांत निकलवाने के लिए फिर से उसके क्लिनिक में आती है। तब Freddy उसे बोलता है कि तुम्हें एनेस्थीसिया देना पड़ेगा ताकि तुम्हें दांत निकालते वक्त दर्द ना हो। उसके बाद Freddy जब उसको बेहोश करके ऑपरेशन रूम में लेकर जाता है, तब उसके पास जाकर Freddy उसे I love you बोल देता है और उसका दांत निकलवा देता है। उसके बाद हम देखते हैं कि उसके फॉर्म से Freddy उसका एड्रेस निकाल लेता है ताकि वो उसके घर जाकर उसे स्टॉक कर सके। आगे हम देखते हैं कि जब कायनाज रात को अपने घर देर से पहुंचती है, तब उसका पति उसे पूछता है कि कहाँ गई थी। तब वो उसे बोलती है कि मैं अपना दांत निकलवाने के लिए गई थी और उसके बाद उसे उसकी फ्रेंड मिली तो उसके साथ चली गई थी। तब उसका पति उसे बहुत पीटता है और बोलता है कि मैं यहाँ भूखा प्यासा बैठा हूँ और तुम बाहर मजे कर रही हो। और उनकी ये सब हरकतें बाहर गाड़ी में बैठा Freddy देख रहा होता है। Freddy को उसके पति पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और उसे लगता है कि उसको वहाँ जाकर पीटे, पर वो अपने आप को रोक लेता है। आगे हम देखते हैं कि Freddy सो रहा है और उसे सोते समय अपने बचपन की एक बात याद आती है। उसे याद आता है कि उसके बाप ने उसकी माँ को चीटर कहा था और उसे मार दिया था और बाद में खुद को भी मार डाला था। और तो Freddy बहुत छोटा था, इसलिए इस बात का उसके मन पर गहरा असर हुआ था, पर इसमें Freddy की कोई गलती नहीं होती है। अगले दिन Freddy अपने क्लिनिक में होता है और वो वहाँ बैठकर कायनाज का इंतजार करता है, पर वो फॉलोअप के लिए आती ही नहीं। तब Freddy उसे कॉल करता है और उसके न आने की वजह पूछता है। तब वो बोलती है कि उसका पति नहीं चाहता कि वो घर से बाहर निकले। तब Freddy उसे बोलता है कि मैं तुमसे मिलने आ रहा हूँ और कायनाज भी उससे मिलने के लिए तैयार होती है। तब वो दोनों उसके घर के पास मिलते हैं। तब Freddy उसके चेहरे के निशान देखता है और पूछता है कि ये क्या हुआ। तब वो बोलती है कि उसके पति ने उसे मारा है और वो अक्सर मुझे मारता रहता है। तब Freddy उसे आइसक्रीम खिलाता है ताकि वो शांत हो जाए और Freddy बोलता है कि सब ठीक हो जाएगा, तुम चिंता मत करो। उस दिन से Freddy हमेशा सज धज के रहने लगा था और कायनाज के सामने एक अच्छे से जाता था, क्योंकि उससे बहुत ज़्यादा प्यार करने लगा था और वो हमेशा उसके घर के बाहर आता है ताकि वो उसे स्टॉक कर सके। एक दिन वो देखता है कि कायनाज का पति जॉगिंग के लिए जा रहा है। तो Freddy कायनाज को कॉल करके मिलने के लिए बुलाता है। तब कायनाज भी रेडी हो जाती है और वो दोनों कॉफी के लिए एक साथ जाते हैं। अब नज़दीकियां बढ़ने लगी थी और वो दोनों अच्छे दोस्त बन गए थे। एक दिन थिएटर में कायनाज Freddy को किस करती है क्योंकि वो भी उसे पसंद करने लगी थी। उसके बाद जब वो घर पहुंचती है तब Freddy के कॉल और मैसेज का जवाब देना बंद कर देती है। Freddy को उसकी चिंता होने लगती है और उसे देखने के लिए Freddy उसके घर चला जाता है और जब कायनात Freddy को उसके घर में देखती है तब उसको गले लग जाती है और उसके निशान देखकर Freddy समझ जाता है कि उसके पति ने उसे फिर से पीटा है। तब Freddy कायनात से पूछता है कि तुम्हारा पति करता क्या है? तब वो बताती है कि उसका कैफे ब्लू है। तब Freddy बोलता है कि वो तो अक्सर वहां जाता है। तब कायनात रोने लगती है। तब Freddy उसे समझाता है कि सब ठीक हो जाएगा और उसे शांत करता है और अपने घर आता है। घर आकर उसे अपनी आंटी का कॉल आता है और वो हमेशा की तरह उसे शादी के बारे में ही सवाल करती है। तब Freddy बोलता है कि उसे एक लड़की मिल गई है और वो जल्दी उससे शादी करने वाला है। अगले दिन Freddy कायनात से मिलता है और बोलता है कि तुम्हारे पति को हमारे रास्ते से दूर करना पड़ेगा, तभी हम शादी कर सकते हैं। पहले तो कायनात इस बात के लिए राजी नहीं होती है, पर बाद में मान जाती है। उसी रात Freddy गाड़ी लेकर कायनात के घर के बाहर जाता है और उसका पति जॉगिंग के लिए घर से निकलने के बाद Freddy सुनसान रास्ता होने का वेट करता है और एक मोमेंट पर रास्ता एकदम सुनसान हो जाता है। सिर्फ एक आदमी वहाँ था पर वो भी सो रहा था। मौका देखकर Freddy कायनात के पति के ऊपर गाड़ी चला देता है और उसे गाड़ी से कुचल देता है। इस घटना के बाद Freddy एक वीक के लिए अपने फार्म हाउस पर चला जाता है और कायनात को भी कोई कॉल मैसेजेस नहीं करता है। अब Freddy बहुत खुश था क्योंकि अब वो कायनात से शादी कर सकता था, अब उसके बीच कोई नहीं आने वाला था। तब Freddy एक मैकेनिक के पास जाकर अपनी गाड़ी ठीक करवा लेता है और फार्म हाउस पर रखकर गांव के कुछ लोगों का चेकअप भी करता है। इधर पुलिस इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे कि उसको किसने मारा होगा। एक हफ्ते बाद जब Freddy कायनात के घर जाता है तब एक लड़का दरवाजा खोलता है और वो लड़का कायनात को बेबी कह के पुकार रहा था। तब Freddy कायनात को उसके बारे में पूछता है। तब कायनात बताती है कि वो उसका बॉयफ्रेंड है और मेरे पति को रास्ते से हटाने के लिए हमने तुम्हें यूज किया। तब Freddy बोलता है कि ये लड़का तो तुम्हारे रेस्टोरेंट का एक शेफ है, तुम ऐसा कैसे कर सकती हो। तब उसका बॉयफ्रेंड Freddy को बहुत पीटता है और उसे बोलता है कि तुमने ही कायनात के पति को मारा है, इसके हमारे पास सबूत है। और वो Freddy उसके स्टॉक करते हुए के फोटो दिखाते हैं और बोलते हैं कि हम पुलिस को कुछ नहीं बता रहे हैं, पर तुमने चालाकी करने की कोशिश की तो हम सारे सबूत पुलिस को दे देंगे। तब रोते रोते Freddy अपने घर आ जाता है। घर आकर वो बहुत रोता है क्योंकि उसने कायनात से सच्चा प्यार किया था और वो उसके सारे कपड़े भी जला देता है जो उसने कायनात को इम्प्रेस करने के लिए खरीदे थे। इधर हम देखते हैं कि कायनात अपने बॉयफ्रेंड को बोलती है कि अब कैफे ब्लू मेरा नाम हो गया है, अब मैं उसे अपने तरह से रन करूंगी। इधर Freddy दुखी होकर अपने आंटी के घर चला जाता है और उनके गले लग जाता है और उन्हें बताता है कि उसका ब्रेकअप हो गया है। आंटी उसे समझाती है कि प्यार में ये सब होता रहता है। अगले दिन Freddy कायनाज के कैफे में जाता है और आइसक्रीम खाने लगता है। तब कायनाज और उसका बॉयफ्रेंड बुरा भला कहते हैं और उसे पूछते हैं कि आखिर तुम्हें क्या चाहिए। तब Freddy बोलता है कि कायनात उसे सॉरी बोले, उसके बाद मैं यहाँ से चला जाऊंगा। तब कायनात उसके बॉयफ्रेंड को बोलती है कि उसे पीटो। तब वो उसे पीटता है और बोलता है तुम दोबारा यहाँ दिखे तो हम पुलिस को बुलाकर सब सच सच बता देंगे। इस बात से Freddy को बहुत बुरा लगता है। उसके बाद Freddy उन दोनों से बदला लेने के बारे में सोचता है। वो कायनात की सारी डिटेल्स कलेक्ट करता है और जब वो दोनों घर से बाहर जाते हैं तब उनके घर की डुप्लीकेट चाबी बना लेता है और उनके घर के अंदर जाकर उनके खाने में नशे की दवा डाल देता है और वॉशरूम जाकर उसके फेस वॉश में एक लिक्विड मिला देता है जिसकी कायनात को एलर्जी थी। तभी वहाँ वो दोनों आ जाते हैं। तभी Freddy एक जगह पर जाकर छुप जाता है। तब कायनात फ्रेश होने के लिए बाथरूम जाती है और वो फेस वॉश अपने फेस पर लगाती है और उसका बॉयफ्रेंड भी खाना गर्म करता है। उसके बाद वो दोनों खाना खाकर सो जाते हैं। नशीली दवा से वो दोनों गहरी नींद में होते हैं तो मौके का फायदा उठाकर Freddy बाहर निकलता है और कायनात के मोबाइल से वो खुद को मैसेज करता है कि क्या वो उसकी कार बोरो कर सकती है और उसके बॉयफ्रेंड के मोबाइल से खुद के सब फोटोज डिलीट कर देता है और बाहर जाकर उनकी कार के ब्रेक फेल कर देता है ताकि वो मर जाए। थोड़ी देर बाद कायनात की आंखें खुलती है और वो देखती है कि उसके फेस पर कुछ रिएक्शन हो गई है। तब वो उसके बॉयफ्रेंड को उठाती है और वो दोनों हॉस्पिटल जाने के लिए निकलते हैं। तब उनके गाड़ी के ब्रेक फेल हो जाने की वजह से उनका एक्सीडेंट हो जाता है। वो बच जाते हैं पर उनको चोट आ जाती है और वो सोचने लगते हैं कि ये सब कैसे हो रहा है। अगले दिन जब वो दोनों अपने घर पर होते हैं तब उनको कैफे से फोन आता है और वो बोलते हैं कि किसी ने जोमेटो पे उनका बैड रिव्यू दिया है जिसकी वजह से कोई भी उनके कैफे में नहीं आ रहा। तब वो दोनों तैयार होकर कैफे में जाते हैं। तभी Freddy उनके घर में दाखिल हो जाता है और उनके लैपटॉप में कुछ चेंजेस करके निकल जाता है। इधर कायनात कैफे में जाकर पूछती है कि कौन है वो जिसने बैड रिव्यू दिया। तब वो मैनेजर बोलता है कि उसका कहना है कि उसके खाने में उसे लेजर्ड मिली और वही उसने पोस्ट कर दिया और वो वायरल हो गया, उसकी वजह से कोई भी कैफे में नहीं आ रहा। तब कायनात फेसबुक देखती है। तब वो देखती है कि उसके बॉयफ्रेंड ने ही एक गंदी फोटो पोस्ट की है। तब वो कहता है कि ये उसने नहीं किया है, ये ज़रूर Freddy का ही काम हो सकता है और वही हम दोनों को तकलीफ दे रहा है। तब कायनात अपने मैनेजर को Freddy की फोटो दिखाकर पूछती है कि क्या यही आदमी था? तो मैनेजर बोलता है कि शायद यही आदमी था। तब वो दोनों Freddy के पास जाने के लिए निकलते हैं, पर इधर Freddy ने पहले से ही पुलिस को कॉल कर लिया था। अब कायनात अपने बॉयफ्रेंड संग Freddy के घर जाकर उसे बहुत मारते हैं और निकलते लगते हैं। तभी वहाँ पुलिस आ जाते हैं और जब पुलिस उनसे पूछते हैं कि ये सब तुम क्यों कर रहे हो, तब कायनात पुलिस को बोलती है कि इसी ने मेरे पति को मारा है, ये एक स्टॉकर है और ये मुझसे प्यार करता था और मुझे पाने के लिए उसने मेरे पति को मार दिया और उसके सबूत भी मेरे पास है। कायनात जब सबूत दिखाने के लिए मोबाइल निकाल कर देखती है तब उसे उसके मोबाइल में फोटोज नहीं मिलते, क्योंकि Freddy ने पहले ही सब फोटोज डिलीट कर दिए थे। अब उनके पास Freddy के खिलाफ कोई भी फोटोज नहीं होते। तब पुलिस बोलती है कि वो एक रेपुटेड डॉक्टर है और वो ये सब नहीं कर सकते। और पुलिस Freddy से पूछते हैं कि क्या करें इन दोनों के साथ। तब Freddy बोलता है कि मुझे कोई भी कंप्लेंट नहीं करनी है। तब पुलिस उन दोनों को वहां से भगा देते हैं और Freddy को बोलते हैं कि अब दोबारा ये दोनों परेशान करें तो हमें इन्फॉर्म कर देना। अब घर जाकर कायनात और उसका बॉयफ्रेंड Freddy को तंग करने के बारे में सोचते हैं। अगले दिन Freddy अपने आंटी से मिलता है और उन्हें पूछता है कि उसके पिता ने उसकी माँ को क्यों मारा था। तब आंटी बताती है कि उसके पिता बहुत शकी थे, इसलिए उसने उसकी माँ को मार डाला और खुद ने भी सुसाइड की। अब रात को Freddy जब घर पहुंचता है तो वो देखता है कि उसके घर का सारा सामान बिखरा पड़ा हुआ है और उसे वहाँ एक बुलेट भी पड़ी मिलती है। तब वो समझ जाता है कि ये सब कायनात और उसके बॉयफ्रेंड का ही काम है। तब Freddy कायनात को कॉल करता है और बोलता है कि जैसे उन्होंने उसके घर बुलेट छोड़ी है वैसे ही उसने भी उनके घर सांप छोड़ा है, इसलिए बच के रहे। उसके बाद वो दोनों डर के अपने फार्म हाउस चले जाते हैं। उसके बाद वो Freddy को कॉल करके पूछते हैं कि क्या तुम्हें तुम्हारा कछुआ मिला। तब Freddy अपना कछुआ ढूंढने लगता है। तब वो कहते हैं कि उन लोगों ने उसके कछुए का सूप बनाया और पी लिया जो बहुत स्वादिष्ट था। ये सुनकर Freddy को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है क्योंकि उस कछुए से Freddy बहुत ज़्यादा प्यार करता था। उसके बाद Freddy सीसीटीवी फुटेज भी चेक करता है। तब उसे रेमंड कछुआ लेकर जाते हुए सांप दिखता है। अब Freddy को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वो अपने नौकर को फोन करके फार्म हाउस कुछ दिन के लिए खाली करने के लिए बोलता है। उसे बताता है कि वो उसके दोस्तों के साथ एंजॉय करने वाला है। उसके बाद Freddy उस आदमी के पास जाता है जो मर्डर के दिन रोड पे सोया था। उसे कुछ पैसे देकर Freddy उसे पुलिस के पास भेजता है और उसे पुलिस को ये बताने के लिए बोलता है कि उस दिन उसने वो एक्सीडेंट देखा था और वो गाड़ी Freddy की ही थी। तब पुलिस Freddy के पास जाते हैं। तब Freddy उन्हें बताता है कि हाँ वो गाड़ी मेरी ही थी, पर वो गाड़ी मैं नहीं चला रहा था, वो गाड़ी रेमंड चला रहा था। वो कायनात का बॉयफ्रेंड है और उन दोनों ने उसके पति को रास्ते से हटाने के लिए उसकी गाड़ी का यूज किया। अब Freddy पुलिस को वो मैसेज भी दिखाता है जिसमें लिखा था कि वो Freddy की गाड़ी बोरो कर रही है। तब Freddy बोलता है कि जब उन्होंने गाड़ी मुझे वापस की तो उस पर खून लगा हुआ था और वो टूटी फूटी भी थी और मैं समझ गया था कि उन्होंने कायनात के पति को मारा है, इसलिए वो मेरे पीछे लगे हैं और मुझे तंग कर रहे हैं।
क्योंकि उन्हें डर है कि मैं पुलिस को सब सच सच ना बता दूं। तब Freddy पुलिस को सीसीटीवी फुटेज भी दिखाता है जिसमें रेमंड उसके घर आकर उसके पेट को मारता है। तब पुलिस समझ जाते हैं कि Freddy सच कह रहा है। तब वो कायनाज को फोन करते हैं और तुरंत पुलिस स्टेशन आने के लिए बोलते हैं। इधर Freddy अपने फार्म हाउस जाने के लिए निकलता है और कायनाज को भी कॉल करके बोलता है कि मैंने पुलिस को सब सच सच बता दिया है और जब तुम मुझे सॉरी बोलोगी तो मैं पुलिस को सच बता दूंगा। तब कायनाज बोलती है कि मैं तुम्हें कहाँ मिलूँ। तब Freddy उसे अपने फार्म हाउस में आ जाने के लिए बोलता है और साथ में एक सूटकेस भी लाना, क्योंकि वो अपना सूटकेस लाना भूल गया है। तब वो दोनों Freddy के पास जाने का फैसला करते हैं और वहां जाकर उसे मारने का प्लानिंग करते हैं। और जब वो दोनों उसके फार्म हाउस जाते हैं तब वो देखते हैं कि वहां टेबल पर एक गन पड़ी है। Freddy जब उन्हें ड्रिंक सर्व करने के लिए जाता है तब कायनाज वो गन हाथ में ले लेती है और बोलती है कि अब मैं तुम्हें मार डालूंगी और गन चलाती है। तो उसे पता चलता है कि उसमें बुलेट्स ही नहीं है। तब Freddy हंसता है और उन दोनों पर हमला करके बेहोश कर देता है। जब उनकी आंखें खुलती हैं तब वो दोनों खुद को बंधा हुआ देखते हैं और Freddy उनके पास आकर बोलता है कि अब वो दोनों जिंदा नहीं बचेंगे। तब कायनाज Freddy से कहती है कि वो अभी भी तुमसे प्यार करती है। तब Freddy बोलता है कि चलो मैं तुम्हें एक चांस देता हूँ और वो उसे सेलो बजाने के लिए बोलता है, क्योंकि कायनाज ने कहा था कि वो उसके माँ की फैन है और उसे भी सेलो बजाना आता है, पर अब असल में उसे सेलो बजाना नहीं आता था। और Freddy उसे फिर से बांध देता है और उसके बॉयफ्रेंड के सारे दांत निकाल देता है। इस वजह से उसे बहुत दर्द होता है और वो मर जाता है। Freddy उसे बाहर ले जाता है और गाड़ देता है। इधर पुलिस कायनाज और उसके बॉयफ्रेंड को ढूंढने उनके फार्म हाउस पर जाते हैं। तब उन्हें वहाँ एक सीसीटीवी फुटेज मिलता है। उसमें वो देखते हैं वो दोनों सूटकेस लेकर भाग गए हैं। इधर Freddy कायनाज के भी सारे दांत निकाल देता है और वो मर जाती है और Freddy उसे भी बाहर लेकर जाता है और गाड़ देता है। लास्ट सीन में हम देखते हैं कि Freddy उन दोनों के कब्र पे लेटा हुआ है और इसी सीन पर ये मूवी खत्म हो जाती है। तो दोस्तों आपको ये मूवी और मेरा एक्सप्लेनेशन कैसा लगा ये मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। जल्दी आऊंगी एक ऐसी हटके मूवी के साथ। तब तक के लिए आप सब खुश रहिए, हंसते रहिए। इसी दुआ के साथ मैं आपसे लेती हूँ विदा। Bye bye.